हेलो दोस्तों, आज बात करेंगे वाटर वॉल के बारे में। boiler में वाटर वॉल क्या होता है? ये fins के साथ एक साथ वेल्डेड ट्यूब होते हैं और एक वॉल से बनाते हैं जिसे पैनल या फिर Membrane कहा जाता है। इसमें बहुत सारे tubes लगे होते हैं। इस पैनल के ऊपर टॉप में एक header और नीचे बॉटम में एक header लगे होते हैं और इसी तरह से चार पैनलों को मिलाकर एक rectangular chamber बनाया जाता है इसी तरह से, जिसे radiant chamber, convection zone और furnace के रूप में काम में लेते हैं। इस पैनल के बॉटम header में दो ड्रेन दिया हुआ होता है और टॉप header में राइजर ट्यूब के लिए स्टब्स लगा होता है। इस पैनल के सारे header सेम हाइट पे अरेंज होता है और इसका जो वाटर वॉल का जो ट्यूब मटेरियल की स्पेसिफिकेशन होता है वो होता है SA 210 GRA1। और ट्यूब की जो आउटर डाया और वॉल थिकनेस जो होती है वो होता है 51 mm into 4 mm होता है। और इस वाटर वॉल का काम है boiler में वाटर को बॉईल कर स्टीम में बदलना।